Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग CHM Pondicherry T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है पौंडीचेरी वेस्ट इलेवन और माहे इलेवन के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरी कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पर देखो बिग बैश लीग हो गया, सुपर स्मैश टी ट्वेंटी हो गया, यहाँ पर इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान हो गए, और भी कई सारे टूर्नामेंट चल रहे हैं। सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं टेलीग्राम में देने वाला हूँ। तो टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में तीन बजे cricket association Puducherry C H M ground Puducherry में खेला जाएगा। जहाँ पर पिच रिपोर्ट की बात करें तो न्यूट्रल और बैलेंस है। अभी देखो रन्स की बात की जाए तो रन्स I think यहाँ पर 140-50 बन सकते हैं, इससे कम I think average यहाँ पर 130-40 एवरेज है, इसके इर्द गिर्द आराम से स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। बाकी बीस में से ज़्यादातर यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम को ज़्यादातर एडवांटेज है। दस मैच यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर टीम टॉस जीत कर पहले बैटिंग करना पसंद करेगी। कल के दिन की बात करें तो दोनों ही मैच यहाँ पर पहले बैटिंग करते हुए टीम ने जीती थी। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर पौंडीचेरी वेस्ट इलेवन की, छः में से दो मैच जीती, दो मैच हारी, दो मैच अबांडोनेड रही। ओपनिंग की बात करें तो ओपनिंग में यहाँ पर आमीन जिसान और लोगेश पी ने ओपनिंग करवाया था। अभी देखो इंपॉर्टेंस की बात की जाए तो लास्ट मैच के अंदर मैंने इसे आमिर जिसान को कप्तान किया था। रीज़न क्या है, क्योंकि मुझे मालूम था कि ये बंदा ओपनिंग भी करवाएगा, साथ में तीन से चार ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाएगा। पिछली पिछली टूर्नामेंट के आंकड़े देख सकते हैं, जहां से आपको 57 के साथ तीन विकेट, इसके बाद 28 के साथ एक विकेट, इक्यावन रन, यहाँ पर पैंतालीस उनसठ, तो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया था पिछली बार, और इसी कारण और इसी रीज़न से हमने इनको कप्तान वाइस कैप्टनशिप दी थी। आगे भी इस मैच के लिए भी मैं इनको कप्तान वाइस कैप्टन सजेस्ट करता हूँ, आप लोग इनको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में दोनों में कर सकते हो। बाकी लोगेश पी की बात करते हैं उन्नीस, बाईस और तीस, पहली मैच के अंदर तीस, फिर बाईस और उन्नीस, वेरी इंपॉर्टेंट पिक है, इनको बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना है। ये दोनों ही जो सीनियर प्लेयर है यहाँ पर, सीनियर प्लेयर मीन्स यहाँ पर ये पौंडीचेरी तो I think यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं ना, स्टेट लेवल की मैचेस खेलते हैं, तो इनको बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना है, ये दोनों में दोनों के आपकी टीम के अंदर चाहिए। एस वी भुवन राज ने एक मैच के अंदर ओपनिंग भी किया, बाकी परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं, तो अभी के लिए इनको लेके जाना काफ़ी रिस्की है, जीएल में ट्राई करोगे। एल निशांक ने सेकंड लास्ट मैच के अंदर तैंतीस रन की पारी खेली थी, बाकी इनका भी ओवरऑल परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, ये भी अभी जीएल में ट्राई करोगे। हालांकि देखो ये दोनों ही प्लेयर जो है, दोनों ही नहीं, यहाँ पर तीनों ही, सिद्धार्थ यादव को भी ले लेते हैं। हालांकि यादव का तो ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त है, खास यहाँ पर भुवन राज और निशांक ये दोनों थोड़े से रिस्की है, हालांकि टॉप में खेल रहे हैं, तो चाहो तो अपन इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हैं। सिद्धार्थ यादव ने पहले मैच के अंदर चौबीस रन किए थे, दूसरे मैच के अंदर बैटिंग नहीं है, मतलब जीरो पे आउट हो गए। ओवरऑल देख सकते हैं आप लोग, काफ़ी अच्छा प्लेयर है। बैटिंग से आपको आ, मतलब तीस चालीस रन की पारी बना खेलता हुआ नजर आ सकता है, तो इनके ऊपर रिस्क लेना है स्मॉल लीग में भी, ग्रैंड लीग में भी। Prabhakaran Prabhakaran Gopal Krishnan very important pick रहेंगे और ये बंदा यहाँ पर कंसिस्टेंट विकेट्स निकाल रहा है, देख सकते हैं आप लोग हर मैच के अंदर। इवन लास्ट मैच के अंदर पच्चीस रन की एक पारी भी खेली। एज अ प्लेयर ऐसे very important pick, grand league में इनको कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हैं। बाकी देश दीपक की बात करूँ तो ये लास्ट मैच के अंदर भी हमारी टीम का हिस्सा थे, जहाँ पर इन्होंने एक विकेट निकाला। इससे पहले आप देख सकते हैं पिछले टूर्नामेंट के अंदर कुछ बड़े परफॉर्मेंस दिखेंगे आपको, तो वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसके साथ विष्णु के काफ़ी नीचे खेले थे, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने बीस रन की पारी खेली। इसके पहले भी पंद्रह रन की पारी खेली और इसके पहले भी इन्होंने अठारह रन की पारी खेली। और इसके पहले यहाँ पर पिछले टूर्नामेंट के आंकड़े अगर देखोगे तो सत्ताईस है, यहाँ पर चालीस है, चौबीस, बाईस और यहाँ पर उनचास जैसे कुछ स्कोर इन्होंने किए हुए हैं, रिस्क ले सकते हैं। बाकी फरहान इम्तियाज़ अहमद वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे, दो विकेट यहाँ पर, तेईस रन यहाँ पर। इसके अलावा से मथानेम जो कि सारी जनता के कप्तान वाइस कैप्टन है, ले कर सकते हैं आप लोग इनको स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में दोनों ही में कप्तान वाइस कैप्टन। ये बंदा पहले ही मैच के अंदर हमारे कप्तान थे, जहाँ पर इन्होंने चार विकेट निकाले थे और आगे भी मतलब इस मैच के लिए भी हम लोग रिस्क ले सकते हैं। हालांकि इसके अलावा पिछले तीनों मैच के अंदर कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहा, लेकिन फिर भी हम लोग इनके ऊपर रिस्क ले सकते हैं कप्तान वाइस कैप्टनशिप का। साई शरण को बिल्कुल ड्रॉप नहीं कर सकते, इनको लेके जाना है। इसके अलावा ऐसे कृष्णा कुमार एस थोड़े से इनकन्सिस्टेंट है, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया ये जब विकेट निकालते हैं तब यहाँ पर भारी भरकम विकेट ही निकालते हैं, मतलब यहाँ पर दो चार विकेट साथ में ही निकालते हैं। कुछ आंकड़े आपको ऊपर से दिखेंगे तो भरोसा कर सकते हैं, यहाँ पर कभी भी यहाँ पर दो तीन विकेट निकाल सकता है। इवन स्टार्टिंग ओवर्स में यहाँ पर मथम के साथ गोपाल कृष्णन है और डेथ ओवर्स में यहाँ पर देश दीपक चौहान के साथ यहाँ पर पी गोपाल कृष्णन डेथ में आए थे। और बाकी बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में दिए जाएंगे। जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से ज्वाइन करना है। आ, बाकी बात करें हम लोग यहाँ पर एम इलेवन की, जो कि छः में से दो मुकाबले जीते हैं, दो मुकाबले हारे, दो मुकाबले अबांडोनेड रहे हैं। ओपनिंग की बात करें तो विजिन पी वल्सन जो कि टीम के कप्तान है, ओपनिंग में आ जाते हैं। पहली मैच के अंदर तो हालांकि ओपनिंग के साथ इन्होंने दो ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाई थी, परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं, बाकी एज अ प्लेयर हम लोग इनको लेके जा सकते हैं। रूबी सेम्पी की बात करते हैं, जो कि पिछली दोनों मैच के अंदर अंडे दिए इन्होंने, राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ राइट आर्म स्पिन गेंदबाजी करवा सकते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं, तो अभी के लिए इनको लेके जाना रिस्की है, जीएल में ट्राई करेंगे। VG M M very important रहेंगे, इनको लेके जाएंगे हम लोग, क्योंकि ये बैटिंग के साथ साथ ओवर्स भी करवा लेते हैं। इवन शुरुआत की यानी कि पहली मैच के अंदर दो विकेट निकाली थी और दूसरी मैच के अंदर यहाँ पर तैंतालीस रन भी किए थे। इसके लिए वैसे विष्णु दयानंद की बात करते हैं, जिन्होंने लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला था, बाकी इनका कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहा इस मैच से पहले, तो इनको तो आप लोग जीएल में ही ट्राई करोगे, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर भी कोई फिक्स नहीं है। लास्ट में भले ही वो टॉप में खेलने के लिए आ रहे हो, लेकिन इनका बैटिंग ऑर्डर कोई फिक्स नहीं है। यहाँ से लिजित भी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको लेके जाना है। कंसिस्टेंट यहाँ पर आपको एक आधी एक दो विकेट निकाल के देंगे।
हर मैच के अंदर पूरी ओवर्स करा रहे हैं। हालांकि बैटिंग भी अच्छी करवा लेते हैं और इस टूर्नामेंट के अंदर बैटिंग से कुछ खास किया नहीं। बाकी पिछली टूर्नामेंट के अंदर उन्नीस, इकतीस, सोलह और बीस जैसे कुछ स्कोर किए थे। सलमान और फारिस रिस्की जीएल में ट्राई करोगे। बाकी साजू चौथन इंपॉर्टेंस रहेंगे क्योंकि बैटिंग तो अच्छे पॉइंट्स दे रहे हैं, साथ में ओवर्स भी करवा रहे हैं। हालांकि ये अलग बात है कि बॉलिंग से इनको सिर्फ एक ही मैच के अंदर विकेट मिला है, बाकी तीन मैच के अंदर ये विकेट ले रहे हैं। इसके अलावा ऐसे विजी थे जो कि कंसिस्टेंट ओवर्स पूरी करवा सकते हैं। विकेट्स की बात करूँ तो दो मैच के अंदर इन्होंने तीन मैच के अंदर विकेट निकाले हैं, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं क्योंकि ये कई बार डेथ में भी आते हैं। शुरुआत में तो आते ही आते हैं, डेथ में भी आते हैं। सौरव के के दोनों मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया तो इतना बड़ा रिस्क नहीं लेना हमें, इनको हम लोग जीएल में ट्राई करेंगे। बाकी सीजीनार तीन मैच के अंदर एक एक विकेट निकाला है और लास्ट मैच के अंदर विकेट ले रहे थे। इसके अलावा बैटिंग भी ठीक ठाक करवाई इन्होंने, एक मैच के अंदर पंद्रह रन किए थे तो भरोसा कर सकते हैं। बाकी Ranjit P Raghavan okay okay GL में ट्राई करोगे। और सरफुद्दीन की बात करें तो जैसा ही इन्होंने विकेट लेने का पिकअप पकड़ा, लास्ट मैच के अंदर ओवर्स ही नहीं करवाई, तो कन्फ्यूज़न है यहाँ पर ये आगे मैच के अंदर ओवर्स करेंगे या नहीं करेंगे। बाकी ओवर्स अच्छी करवा लेता है। इवन दो मैच के अंदर यहाँ पर इन्होंने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की, तो भरोसा कर सकते हैं I think, अगर क्योंकि लास्ट मैच के अंदर I think शायद इसी प्लेयर को सब्सटीट्यूट किया गया था। स्टार्टिंग में यहाँ पर वी ए और S R, V A means V C दे और S R means C G R. Death overs में यहाँ पर वी ए और एन वी पी, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी नहीं की, इसके पहले एन वी पी ने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की थी। बाकी यहाँ पर और कोई भी आ सकता है क्योंकि इससे पहले यहाँ पर सरफुद्दीन ने भी डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की हुई है। बाकी देखो बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में दिए जाएंगे। जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना रहेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट एक ही प्लेयर बनेगा, वो है यहाँ से कृष्णा प्रसाद। अगर खेलता है तो उनको डेफिनेटली लेके जाना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर वी पी वल्सन हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी तो यहाँ पर निशांक और सलमान फारिस दोनों ही काफ़ी रिस्की है क्योंकि वी पी विल्सन वल्सन यहाँ पर ओपनिंग करवा रहे हैं तो हमारे लिए एक प्लस पॉइंट बन सकता है। इसके अलावा देखो बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर विजिस एम एम, लोगेश पी, यहाँ से ए जिसान एन और यहाँ पर देश दीपक चौहान हमारी टीम के अंदर रहेंगे। इसके अलावा सजू चौथन लास्ट मैच के अंदर सब्सटीट्यूट में थे तो इनको लेके जाना अभी के लिए रिस्की है क्योंकि लाइनअप में रहेंगे तभी हम लोग इनको लेंगे। बाकी सब्सटीट्यूट लिस्ट में अगर है तो हम लोग इनको नहीं लेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर लिजित भी है, मथन एम है यहाँ पर, इसके साथ सीजिन आर और यहाँ पर एस साई शरण वाई, इनको वाई यानी कि क्यू क्यू लिया है <laughs> वो आपको इस मैच के लिए मालूम पड़ेगा, मतलब होगी तब। अभी के लिए रिस्की है, आप लोग अगर सेफ जाना चाहें तो इनको ड्रॉप कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर ए विजित और इनके साथ यहाँ पर पी गोपाल कृष्णन हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ से आप लोग फयाज अहमद के ऊपर रिस्क ले सकते हैं, सॉरी इम्तियाज़ अहमद। टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान हमारे रहेंगे ए जिसान एन एक बार फिर से रिस्क लिया है, वाइस कैप्टन मथन एम, सेफ यहाँ पर मथन एम है, यानी कि ज़्यादातर पब्लिक के कप्तान है यहाँ पर मथन एम, तो आप लोग इनको कर सकते हैं। और अदर कोई किसी प्लेयर के ऊपर रिस्क नहीं लेना है, I think यहाँ पर लिजिट बी के ऊपर बहुत सारी पब्लिक ले सकती है, इन दोनों में से किसी को कर सकती है। बाकी देखो मेरी टीम तो कुछ इस तरह से ही रहेगी। लाइनअप के बाद इसमें कुछ चेंजेस रहेगा, लाइनअप में तो बैटिंग में मतलब टीम में भी चेंजेस रहेगा। तो फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर प्रोवाइड करवाऊंगा, तो टेलीग्राम से जुड़िएगा। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे टॉप के ऊपर हमारा telegram channel का लिंक मिलेगा, उसी लिंक से ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और अपने दोस्तों में शेयर करना, साथ में इसको सब्सक्राइब कर लेना यूट्यूब चैनल को, क्योंकि आगे भी आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो जल्दी से जल्दी मिलेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या, देखो करना कुछ नहीं है, सिंपल सी बात है। वीडियो को अगर देख रहे हो तो वीडियो को पूरा देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।